इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।
और जिसने किराएदार को पैसे लेकर के मातृ स्थान दिया है उसके ऊपर केस करने की बात आती है। अब वो उन दोनों में, उस बच्चे में, उस वृक्ष में आत्मीयता का संबंध स्थापित हो गया। क्योंकि आज आत्मीयता के संबंध बहुत कम देखने को मिलते हैं, संबंध तो उपयोगिता के हो गए हैं। जब तक उपयोगी होता है तब तक तो उससे बिल्कुल ऐसा घनिष्ठ संबंध रहता है, और जैसी उपयोगिता समाप्त हुई उतना ही बड़ा बैरी बनने में देर नहीं लगती जितना कि किसी अजनबी व्यक्ति से हमारा वास्ता नहीं होता। लेकिन वृक्ष के भीतर संवेदना तो वही है, लेकिन मनुष्य की संवेदना समय के साथ बदलती रहती है। बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता जा रहा है, उसकी संवेदनाएं घटती जा रही हैं, लेकिन वृक्ष उसी आत्मीयता के साथ उसका प्रतीक्षा रोज करता, आज फिर आएगा, मेरे लिए हाथ दे करके चारों तरफ घूमेगा, और बीच बीच में वृक्ष भी अपनी डालियों को ऊपर नीचे करते करते अपनी प्रसन्नता जाहिर करेगा। प्रसन्नता आपके मुख पर ही आती ऐसा नहीं, हर प्राणी के प्रसन्न भाव उनकी प्रतिक्रियाओं के माध्यम से देखने को मिलते हैं। ये बात अलग है कि आपको प्रसन्नता की प्रतिक्रिया देनी तब आती है जब महाराज कहें मुस्कुराओ तो सही, तब जाके आपके उदास से मन पर थोड़ी सी प्रसन्नता आती है। महाराज आप तो आज ने बहुत देर बाद कहा, हमने कहा यदि आपको इंसानों की बात समझ में नहीं आती तो हम पेड़ पौधों की बात से आपके मन में ये बात ला सकते हैं कि मुस्कुराना उनको भी आता है, सिर्फ आपको ही नहीं आता। जब वो एक छोटे से बच्चे को देख के प्रसन्न हो सकता है तो तुम्हारे सामने तो साधु परमेष्टि बैठे हैं, तुम प्रसन्न क्यों नहीं हो सकते? तो बस अब धीरे धीरे बच्चा बड़ा होता जा रहा है, संवेदनाएं घटती जा रही हैं। पहले वो रोज पहुंचता था, दिन में कई बार पहुंचता था, अब कई दिनों में एक बार पहुंचता है। वृक्ष तो वृक्ष है, प्रतीक्षा करता, और प्रतीक्षा करते करते उसको लगता कि मेरे ही कारण कुछ ऐसी गलती हो गई है जिस कारण से मेरा बचपन का मित्र मुझसे अब थोड़ी सी दूरियां बनाने लग गया है। वो उसको दोष नहीं दे रहा कि तुम क्यों नहीं आ रहे हो, खुद को ही कहता है कि मेरी क्या कुछ ऐसी भाव रहे होंगे या मेरी प्रस्तुति रही होगी जिस कारण से वो रोज नहीं आ पाता। एक दिन जब बहुत दिनों बाद उस रास्ते से बच्चा पहुंचा तो जो संबंध वचनों के थे, संवादों के थे, वो पुनः हरे भरे हो गए। वृक्ष बोलता है, आ गए मित्र? हाँ हाँ आ गया हूं। अब देखो, पहले हाँ आ गया ऐसी बात होती थी, अब हाँ आ गया हूं, शब्द वही है, सिर्फ अभी ध्वनि बदली है, टोन बदली है। ये इंसान के बड़े होने की निशानी होती है। आप समझ रहे हैं? आप भी बड़े हुए हैं कि इतने बड़े पैदा हुए थे? पहले बच्चे थे, हम तो अभी भी बच्चे हैं, आप लोग भले ही बड़े हो गए हो। और जब पहले वो पूछता था आ गए, तो कहता था हाँ अभी आया हूं, हाँ आ गया हूं, क्या करना है? नहीं नहीं, बहुत दिन से तुम आए नहीं ना, तुम्हें तो कोई काम धाम है नहीं, यहीं खड़े रहते हो। मेरा परिवार भी है, परिवार को चलाने का जिम्मेवारी भी है, सब कुछ मेरे ऊपर है, और तुम्हारे साथ कब तक मैं खेलता रहूंगा? अभी रास्ता मत रोको, मुझे जाना है। कहाँ जा रहे हो? रोजगार की तलाश में। हाँ, इंसानों को रोजगार आवश्यक होता है, तब तो वो रोज जो अपने उद्गार करता था वो भूल जाता है। रोजगार पालने वालों सुन रहे हो? रोज अपने उद्गारों को व्यक्त करना देवशास्त्र गुरु के प्रति उन्हीं को संभव होता है जो रोजगार इस रोज के उद्गार को स्वीकार कर लेते हैं। नहीं है तो रोज के उद्गार भूल करके रोजगार को पाने वाले दुनिया में अनंत पड़े हैं। किसी विशेष प्रसंग में आकर के अपने उद्गार व्यक्त करना अलग बात होती है। तो बस वो कहता है परिवार चलाना है, तुम्हारे साथ में ज्यादा उठ बैठ नहीं सकता। तो देखो, जिसने हमेशा कुछ देने का भाव बनाया है वो कैसे भाव करता। हाँ, हम जानते हैं इंसानों को परिवार भी होते हैं, उनको परिवार को चलाने के लिए अर्थ की आवश्यकता भी होती है। अब मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं कर सकता, मैं भी अब इन फलों के बोझ से बहुत बोझिल हो गया हूँ। तुम चाहो तो सारे फलों को तोड़ ले जाओ और इनको बाजार में बेच लो, हो सकता है तुम्हारे लिए कुछ रोजगार के लायक मिल जाए। हाँ, अरे ये तो अच्छी बात है। और बस क्या था, उसके बाद गाड़ियां आ गई, क्योंकि बहुत फलदार वृक्ष था वो और बहुत घना वृक्ष था। गाड़ियां आ गईं, फल मात्र ही तोड़े, टहनियां भी तोड़ के वो चला गया। क्योंकि जब भीतर लोभ कषाय बढ़ने लग जाती है तो लाभात लोभ प्रजायेत, लाभ से भी लोभ बढ़ने जाता है। ऐसा नहीं कि लोभ के कारण लाभ हो जाए तो लोभ समाप्त हो जाए, लाभ से लोभ बढ़ता, लाभात लोभ प्रजायेत। जितना लाभ बढ़ता जाएगा उतना लोभ भी बढ़ सकता है, यदि आपने अनियंत्रित लाभ पाने की इच्छा पैदा कर ली है। तो सब चला गया, लेके चला गया। उस दिन सारे फल बिक गए, तो उसको इतना तो मिल गया कि थोड़ा अपना नया रोजगार चालू करने लायक उसके पास पैसा आ गया। उसने धन्यवाद दिए बगैर वहां से निकल जाता है। वृक्ष सौभाग्य मानता है, कम से कम मैं अपने मित्र के कुछ तो काम आया। आगे दिन और व्यतीत होते चले गए, फिर वो महीनों तक नहीं आया। फिर शायद इस वृक्ष को लगा मेरी ही कुछ कमी रह गई, मैंने शायद इतने फल तैयार नहीं किए होंगे कि मेरे उस मित्र के परिवार को चलाने के लायक वो बन पाएं। और इंसान को परिवार को चलाने के लिए बहुत मशक्क़त करनी पड़ती है, इसी कारण से वो नहीं आ पाया। कुछ महीनों बाद वापस से उसकी आहट ली। तो जिनके पास स्पर्श इंद्रिय मात्र होती है उनके भीतर संवेदनाएं सर्वाधिक होती हैं। जिसके पास जो इंद्रिय अंतिम है वही इंद्रिय सबसे ज्यादा संवेदना को लेकर के होती है। सुन रहे हो आप लोग? आपके पास कान अंतिम इंद्रिय है ना, स्पर्शन, रसना, घ्राण, चक्षु, श्रोत्र। अंतिम इंद्रिय कौन सी आपके पास? कान। इसलिए तुम कान देख के ज्यादा सुनते हो। क्या क्या कह रहे थे हमारे बारे में भी? जिसके पास जो अंतिम इंद्रिय है वही सर्वे सर्वाधिक संवेदनशील होती है। आपके पास अंतिम इंद्रिय कान है, इसलिए तुम कानाफूसी ज्यादा करते हो। उसके पास अंतिम इंद्रिय कौन सी? पहली इंद्रिय उसके पास स्पर्श इंद्रिय है, तो उसको स्पर्श की आहट से पता लग जाता कि कौन आ रहा है। अच्छा फिर आ गया आज मेरा मित्र। और जैसी आहट सुनी, आ गए मित्र, हाँ आ गया। हाँ, पिछले बार इतना देने के बावजूद भी जिसको पाने का सुख नहीं आता वो किसी के देने की कीमत क्या समझेगा। अब रास्ता मत रोकना, मैं जा रहा हूं और मुझे अपना घर बनाना है। जैसे तैसे दुकान तो मैंने खोल ली, लेकिन दुकान अकेले खोलने से क्या होगा, खोली भी तो चाहिए। हाँ सही बात है, दुकान खोली है अभी, खोली अभी नहीं खोली। हाँ मैं इतना तो ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, यदि तुम्हारे लिए पसंद आए तो मैं तो बूढ़ा होता जा रहा हूँ, इसमें वैसी भी इतनी लकड़ियाँ हैं, इन लकड़ियों से तुम लकड़ी का मकान बना सकते हो। अच्छा ये अच्छा आइडिया है, हाँ हाँ ठीक है ठीक है। हाँ, कुछ जब मन में मिलने की चाहत पैदा हो जाती है तो थोड़ी सी टोन में कमी आती है। सुन रहे हैं आप लोग? ये ये वृक्ष और उस बच्चे के बीच संवाद और संवेदनाएं नहीं है। आप अपने आप से भी जोड़ के चलना कि आप किन किन व्यक्तियों के बीच में उपयोगिता के संबंध स्थापित किए हो और उपयोगिता में कम ज़्यादापन कब आता है और कब आपके भाव कम ज़्यादा हो जाया करते हैं।
और बस गया, कुल्हाड़ी लेकर के आया और कुल्हाड़ी से उसने कई सारी डालियां, शाखाएं सब कुछ व्यवस्थित करके और अपना एक आशियाना बनवा लिया लकड़ी का। अब एक तना रह गया है वृक्ष के पास, बाकी सिर्फ इस सुकून के साथ वो जी रहा है, कम से कम कुछ तो काम आया। सुन रहे हो? फूल भी मसलने वाले को सुगंधी देता है, तो वृक्ष भी काटने वाले को शुक्रिया अदा करता है। लेकिन जो मसलने के बावजूद भी कुछ एहसान ना माने, काटने के बावजूद भी जो कृतज्ञ ना हो पाए, उनके जीवन की तो फिर दास्ता ही कुछ अलग हुआ करती है। फिर महीनों नहीं आया, वृक्ष के भीतर फल, पत्तियां और डालियां जो होती थीं अब वो तो नहीं है, लेकिन संवेदनाएं अभी बाकी हैं। सोच रहा है फिर मुझसे कुछ बहुत बड़ी गलती हो गई कि इतना सा करने के बावजूद भी मेरा मित्र मेरा संबंध को ठुकराने के लिए तैयार है। फिर महीनों नहीं आया, वृक्ष भी सोचता है कम से कम अब तो मेरे दिन लदने को हैं, इसके पहले कि दिन लद जाएं, मेरा मित्र वापस लौट करके तो आए, एक आध बार तो मैं देख लूं कम से कम उसको। और जैसे ही आता है, इस बार थोड़े से लाव लश्कर के साथ वो जा रहा था, हाथ में सूटकेस थे, ये थे, आहट से समझ गया कि मेरा मित्र थोड़ा भारी होकर आया है। आ गए, बहुत दिनों बाद आए आज। हाँ, अभी मेरे पास बिल्कुल समय नहीं है, मुझे विदेश यात्रा पे जाना है। हाँ, लग तो रहा था तुम कुछ भारी होकर के आए हो। ये नहीं कह सकता कि तुम आभारी होकर के आए हो, क्योंकि आभार मानना ऐसे इंसानों के फितरत की बात नहीं है जिन्होंने किसी के एहसान को एक बहुमान मान के स्वीकार किया। लोग तो सम्मान को भी एहसान नहीं मानते, लेकिन किसी के एहसान को भी बहुमान मानना हर बस की बस की बात नहीं। और वो कहता कहाँ से जाना है? वो भी तो ढूंढना है, जल मार्ग से जाना है, पता नहीं नाव मिलेगी कि नहीं मिलेगी। हाँ, अब मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं कर सकता, इतना बड़ा तना है पाँच दस फीट का, अब इसमें फल और फूल तो रह नहीं गए, पत्तियां भी नहीं रह गईं, जीवन को अंतिम दौर में गुजार रहा हूँ, तुम चाहो तो इसको काट सकते हो और एक नाव बना सकते हो। हाँ, ये तो संभव है, ठीक है। अपने साथ जो नौकर चाकर थे उनको आदेश देता है कि जाओ एक बड़ी आरी लेकर के आओ।
और इसको व्यवस्थित कर लो। वो मोटा तना था जो अपने बचपन के मित्र के हर उस संवाद से फलता फूलता हो, उसकी तंदुरुस्ती मित्र के रहने में ही बढ़ती रहती है, भले मित्र रोज आए या ना आए। सुन रहे हैं आप लोग? जब वृक्ष में भी अपने संबंधी के प्रति दुरुस्ती होने से ही तंदुरुस्त बना रखने की क्षमता है, तो जिन्होंने सारे संबंध छोड़ दिए हैं, ऐसे देवशास्त्र गुरु के प्रति जिनकी श्रद्धा का संबंध है, वो उनके पास रहे हैं अथवा दूर रहें, कैसे भी रहें, लेकिन उनको स्मरण करने में भी अपने तन और मन को दुरुस्त अवश्य कर सकते हैं। और हुआ, उसने नाव बना ली, नाव बन गई और दूर देशाटन के लिए चला गया। पर्यटन समझते हैं? पर्यटन अलग वस्तु होती है और देशाटन अलग वस्तु होती है। पर्यटन में सिर्फ मात्र मनोरंजन उद्देश्य रहता है और देशाटन में मनोरंजन के साथ साथ अर्थोपार्जन भी उद्देश्य रहता है। गया, अब तो सोचा वृक्ष जमीन से कट चुका है, मात्र दो चार इंच का वो ठूंठ जिसको बोलते ना, उतना ही बचा था, क्योंकि ठूंठ को काटने की सामर्थ्य उस आरी में नहीं थी, लेकिन ठूंठ में संवेदना बचाए रखने की सामर्थ्य उस वृक्ष में अवश्य थी। अब तो पता नहीं, मैं सब कुछ देता था तब भी महीनों बाद मेरा मित्र मेरे पास आता था, अब तो मेरे पास देने लायक भी कुछ नहीं बचा। लेकिन कैसी वो जिंदगी है कि जिंदगी तो नहीं जा रही है, लेकिन बंदगी जाती रह रही है। कब आयु पूर्ण होगी पता नहीं, कब जाकर के मैं इस नश्वर देह से उस अविनश्वर पद की यात्रा शुरू कर पाऊंगा पता नहीं, लेकिन फिर भी इंतजार में है। बस जब तक प्राण बचे हैं एक बार और मित्र मेरे लिए मिल जाए। अब तो मित्र बच्चे से बड़ा हो चुका है। कई महीनों बाद जब दूर विदेश में यात्रा करने के पश्चात कुछ कमा करके लेकर के आया, सुन रहे हैं आप लोग? क्या सुन रहे हैं? बच्चे की बात कि वृक्ष की बात? हाँ, बच्चा भी अब बड़ा हो चुका है और आप लोग तो बड़े पहले से ही हैं, हैं कि नहीं बड़े? महाराज आप कहना क्या चाह रहे हैं, पहले बता दो, बड़े का मीनिंग बता दो, फिर हम स्वीकार करेंगे कि नहीं। वो समस्या रहती महाराज आपके सामने, स्वीकार करने में भी समस्या और अस्वीकार करने में और समस्या। ये बताओ, अच्छा किसी ने स्वीकार जल्दी किया हो, किसी ने बाद में किया हो, समाधान तो हमें समय मिला हो ना। कुछ लोग हैं जो धीरे धीरे करते बढ़ते आ रहे हैं, हमें मालूम है दिवाली तक ये क्रम चलता रहेगा, रोज नए नए लोग जुड़ते चले जा रहे हैं। महाराज जुड़ना तो हम बहुत पहले चाहते थे, आप ही समय नहीं दे पाते। हाँ गलती तो हमारी है, हम मान सकते हैं। आप आए, जुड़ने के भाव लेकर के आए, हम समय नहीं दे पाए। ये समय नहीं देने का हमारे पास एक बहुत बड़ा अभाव तो है, क्योंकि काल द्रव्य तो सबके लिए परावर्तन में और वर्तना में सहयोग करता है, जीव द्रव्य के पास सबको वर्तना करने की कुवत नहीं है। और चूंकि मैं जीव द्रव्य हूँ, काल द्रव्य हो सकता नहीं, इसलिए मैं समय दे नहीं पाया। ऐसा मैं तो स्वीकार कर सकता हूँ। क्या समझ गए आप लोग? क्यों हंसने लग गए? कुछ गलत बात कह दी? जीव द्रव्य हूं कि काल द्रव्य हूं बताओ? समय कौन दे सकता है? काल द्रव्य दे सकता है। महाराज वो तो हमें मालूम है घड़ी में मिल जाता तो घड़ी ले जाते हैं। यदि आपको समय चाहिए था हमसे तो घड़ी में यदि आप समय मानते तो घड़ी ले जाते। कल से कमेटी वाले कुछ व्यवस्थाएं कर दें, दस बीस घड़ी वहां रख दिया करें, ताकि कोई भी समय मांगने आए तो एक ही घड़ी हम बोल दिया, हाँ वो ले जाओ। वो नहीं चाहिए महाराज, तो फिर क्या चाहिए? आपका समय चाहिए। हमारे पास तो हमारा समय सिर्फ आत्मा के रूप में है, वो आपको हम दे सकते नहीं। और रही बात जो चलने वाला समय है वो आप ले जाओ, कौन मना कर रहा है? नहीं महाराज आप समझ नहीं रहे। हम जब हम समझदार हो जाएंगे फिर हम समझने की कोशिश करेंगे। अभी तो इतना ही हम कहना चाह रहे कि गलती हम स्वीकार कर सकते कि हम आपको समय नहीं दे पाए, फिर भी देर भले ही आए लेकिन आप दुरुस्त आए, इतना तो हम आशीर्वाद आपको दे ही सकते हैं। अब जाकर के बस महीनों बाद वो बहुत कुछ कमा करके लौट करके आया है, लेकिन आते आते दिन नहीं रात हो गई है। सोचा रास्ता बदल दूं, फिर सोचता है अब क्या बचा होगा उस पेड़ में, और अब तो रात हो गई। रात में तो वैसे भी सुनते हैं कि रात में पेड़ जो है ना सो जाते हैं, हाँ सोए हुए को ऑक्सीजन देने लग जाते हैं।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।